सुबह सुबह का ये प्राकृतिक नज़ारा और साथ में वाइल्ड एनिमल्स की हलचल, जिसे देख मन बेहद खुश हो जाता है। तो शायद आप भी इसे देख करके खुश हो रहे होंगे। काफ़ी खूबसूरत नज़ारा बना है और वाइल्ड एनिमल्स की एक्टिविटी बेहद पसंद आ रही है। हेलो एवरीवन, आई होप कि दोस्तों आप सभी स्वस्थ एंड तंदुरुस्त होंगे। तो दोस्तों आज रोज़ाना की तरह आया हूँ मैं फिर से गाँव के इस आखिरी हिस्से की तरफ, जहाँ पर कि अभी मैं हूँ रोखड़ में। सो यह है सामने बहता हुआ पानी और इसे बोलते हैं हमारे यहाँ पे रोखड़। तो इस जगह पे आया हूँ आज सुबह, जैसा कि आपको टाइम के अकॉर्डिंग बता दूँ, अभी सुबह के साढ़े छः बजने जा रहे हैं और आप देख पा रहे होंगे क्लाउड और सामने पहाड़ी के ऊपर बना ये हॉल सा। तो दोस्तों इस जगह पे आज आने का रीज़न है, जैसा कि कल शाम इस जगह पे ना समथिंग आधा घंटे से भी ज़्यादा spotted deer की इतनी ज़्यादा कॉलिंग थी, इतनी ज़्यादा कॉलिंग थी ना, हद से ज़्यादा। मैं आया था बट उस समय जब आया तो उस टाइम पे सभी spotted deer ने कॉलिंग करना कर दिया था बंद। तो चलो आज मैं आया हूँ इस जगह पर, तो थोड़ी सर्च करते हैं इस तरफ, क्योंकि tiger के थे संकेत, तो देखते हैं tiger यहाँ पे आया था या नहीं। तो अभी मैं थोड़ी इस जगह पे हूँ, पहले इस जगह को देख लेता हूँ और उसके बाद आपको वीडियो कंटिन्यू करके दिखाता हूँ।
सामने आपको दिखाई दे रहे होंगे अभी काफ़ी सारे spotted deer जो कि सुबह के साढ़े छः बजे अभी इस हिस्से में बने हुए हैं। और ये एक नहीं, काफ़ी सारे हैं। ये वही दिख पा रहे हैं जो थोड़ी मेरे पास में है, बाकी और भी सारे हैं। तो चलो, इस तरह से काफ़ी वाइल्ड एनिमल्स तो सुबह के समय हमें यहाँ पे देखने को मिलता ही है। बट जो आज रीज़न है रीज़न है कि आज इस जगह पर मुझे देखना है टाइगर्स के फुटप्रिंट। अगर tiger के फुटप्रिंट मुझे देखने को मिलते हैं तो मैं कंफर्म कर पाऊँगा कि हाँ कल शाम की जो आधे घंटे की कॉलिंग थी, वो हाँ सच में tiger की कॉलिंग थी। क्योंकि कॉलिंग इतनी ख़तरनाक थी ना, समझ ही नहीं आ रहा था चुप क्यों नहीं हो रहे हैं, चुप क्यों नहीं हो रहे हैं। ऐसा लग रहा था जैसे कि पता नहीं क्या पीछे पड़ गया है। और सुनने में तो ये भी आया था कि सुबह के समय कल tiger ने एक spotted deer का किल किया था। तो देखिए इस तरह से जैसे ये ग्रुप में रहते हैं spotted deer तो थोड़ी एक इजी सा टास्क हो जाता है इस भीड़ में किसी एक को पकड़ना tiger के लिए। देख रहे हैं ना, कई spotted deer अभी जंगल की तरफ़ चले गए हैं और कई अभी आ ही रहे हैं। तो काफ़ी सारे spotted deer हैं अभी इस जगह पर। तो मैं इस नाले की तरफ़ ही जाकर पहले देखना चाहूँगा कि tiger अगर इस जगह पे था तो उसके फुटप्रिंट इस पानी के किनारे में भी होने चाहिए, क्योंकि वो भी पानी पीने ज़रूर आया होगा। तो कोशिश करते हैं पहले इस जगह से ही कि क्या इधर हमें tiger के फुटप्रिंट मिलते हैं या नहीं। बाकी आप देख ही पा रहे होंगे काफ़ी सारे एनिमल्स के फुटप्रिंट इस जगह पर देखने को मिल रहे हैं, है ना, काफ़ी सारे हैं देखिए। बट जो मुझे सर्च करना है वो मैं कोशिश करता हूँ और देखने का पूरा प्रयास करता हूँ। बाकी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। अगर आप स्किप करेंगे तो आप देख नहीं पाएँगे कि मैं आपको क्या दिखाना चाह रहा था। मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ, कल शाम इस जगह पर आधे घंटे की थी काफ़ी ज़ोरदार calling spotted deer और सांबर डियर की, दोनों एक साथ ही कर रहे थे कॉलिंग। तो देखिए थोड़ी इस जगह पर मुझे ये थोड़ी अलग सा ही नज़र आ रहा है। देख रहे हैं ना आप, इधर उधर की मिट्टी देखिए कुछ इस तरह से हो रही है, और इस जगह की मिट्टी देखिए, तो इस जगह पे कोई ना कोई जानवर बैठा हुआ होगा। अब ये बैठा कौन सा जानवर था ये मैं नहीं क्लियर कर पा रहा हूँ। बाकी इस जगह पर चलो थोड़ी और आगे सर्च कर कर देखते हैं।
सुबह सुबह का समय है और सुबह सुबह की इन ताज़ी हवाओं को एंजॉय करना मेरी फितरत है और उसी के साथ आपको वाइल्ड एनिमल से रूबरू कराना ये मेरा शौक़ है। सो, काफ़ी अच्छा लगता है वाइल्ड एनिमल्स को देख करके। तो दोस्तों इस जगह पर ये थोड़ी मुझे एक बड़ा सा चिन्ह तो दिखाई दे रहा है। एग्जैक्टली दोस्तों ये tiger का फुटप्रिंट देखिए मुझे देखने को मिल ही गया है। और आपको दिखाऊं तो सामने इस जगह पर है ये पहला पंजा। आप थोड़ी करीब से देखिए, जो मुझे दिखाई दे रहा है, ये पीछे का जो पैर होता है और ये उंगली ये उंगली ये उंगली ये उंगली। इस जगह पर देख रहे हैं ना, अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको ये देखने को मिल जाएगा, क्योंकि ये मिट्टी थोड़ी गीली है और गीली के साथ में थोड़ी हार्ड है। तो इस जगह पे प्रॉपर उसका पैर मतलब शेप नहीं ले पाया। सो ये तो है। तो फाइनली देखिए, ये तो कंफर्म हो गया है कि हाँ इस जगह पर tiger का मूवमेंट था कल। सो आगे तो आगे ये देखिए, ये दूसरा फुटप्रिंट है। देख रहे हैं ना, ये दूसरे पैर का निशान है tiger का। तो इसी के चलते आगे भी मुझे लेफ़्ट राइट देखना होगा। सो इस जगह से इसका दूसरा पैर, दो पैरों के निशान तो दिखाई दिए हैं, तीसरा नहीं दिखाई दे रहा है। बट प्रयास जारी रहेगा। साथियों, कभी भी मैं इस तरह से हिम्मत नहीं हारता। देखा, मुझे कंफर्म था कि पानी के किनारे ही उसके फुटप्रिंट देखने को मिलेंगे। ये देखिए, अभी तो आपको क्लियर हो ही जाएगा कि ये tiger के फुटप्रिंट हैं। देख पा रहे हैं ना? देखिए भाई, फाइनली जो सोचकर आया था वो पूरा हो ही गया। तो श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ कि morning के समय में टाइगर्स ने इस रास्ते से मूवमेंट किया है। और आप ये देखिए, फिर से ये पैर का निशान है। तो कुछ इस तरह से tiger आगे की तरफ़ गया है। तो सामने जैसे कि आपको मैं हमेशा इस जगह से वाइल्ड एनिमल्स को दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए, ये मेरे गाँव का कह लीजिए कोर जोन है, या आप इसे जिम कॉर्बेट का कोर जोन भी कह सकते हैं। जैसे जिम कॉर्बेट में फ़ेमस जगह है ढिकाला, वैसे ही अगर मैं अपने गाँव sunderkhal की बात करूँ तो sunderkhal में ही थोड़ी गाँवों को अलग-अलग नामों से, जैसे कि नाले बीच-बीच में पड़ गए हैं तो उनसे अलग-अलग नामों से जाना जाता है। तो अभी मैं हूँ अपने गांव sunderkhal के पनौद वाले हिस्से में, और पनौद वाले हिस्से के सबसे आखिरी किनारे में। तो ये वो जगह है जहाँ पर वाइल्ड एनिमल्स आपको अक्सर देखने को मिलता है। बहुत ज़्यादा चांस होते हैं इस जगह पे आपको वाइल्ड एनिमल्स को देखने के लिए, tiger साइटिंग के लिए, कुछ भी कह लीजिए, जो भी कॉर्बेट में एनिमल्स हैं मोस्टली इस जगह पर आपको देखने को मिल ही जाते हैं। तो फाइनली मुझे जो आज सर्च करना था वो मैं कर पाया। I hope कि आपको अच्छा लगा होगा, बट हाँ, थोड़ी ध्यान ज़रूर रखना पड़ता है जब ही जाके ये चीज़ें आपको देखने को मिल पाती हैं। सो, अब मैं कुछ एक आध दो दिन इस जगह पे ज़रूर बनूँगा और कोशिश करूँगा कि हाँ tiger को आपको दिखा सकूँ, क्योंकि इस जगह पर आप tiger के हंड्रेड परसेंट चांस है। जैसा कि मुझे पता चला था कल सुबह tiger ने spotted deer का kill किया था। तो कल शाम की जो जोरदार कॉलिंग थी ना, उसने तो मतलब ऐसा कर दिया था कि क्रिकेट ग्राउंड, जैसा कि आपको हमने दिखाया है क्रिकेट ग्राउंड हमारे यहाँ का, तो सोचिए क्रिकेट ग्राउंड से इधर आने का कोई चांस ही नहीं बन पा रहा था, क्योंकि अंधेरा हो चुका था और ऐसी कोई सप्लाई मेरे पास थी नहीं जिससे कि मैं फोकस कर सकूँ चारों तरफ उजाले का साधन मीन्स, तो ऐसी कोई चीज़ें थी नहीं, तो इसीलिए मैं इस जगह पे को नहीं आया। नहीं तो कल शाम ही मैं आपको चीज़ें रिकॉर्ड करके दिखाता। बट हाँ, थोड़ी रिकॉर्डिंग में आपको पिक्चर तो नहीं मिलती, बट हाँ साउंड ज़रूर सुनने को मिल जाती। तो फाइनली आप देख पा रहे होंगे फुटप्रिंट कितने ज़्यादा हैं वाइल्ड एनिमल्स के। तो अभी मैं इस जगह पे इसलिए आगे की ओर बढ़ रहा हूँ क्योंकि मैं देखना चाह रहा हूँ tiger किस तरफ को गया है, वो सामने गांव की तरफ को निकला है या आगे इस वे में सीधे स्ट्रेट गया है।
देख पा रहे हैं ना कितने पैरों के निशान हैं, बट अभी इस जगह से tiger के फुटप्रिंट ढूंढना थोड़ी टफ हो गया है। अब वो कहाँ को मूव किया ये नहीं पता, बट इससे आगे भी मैं अभी तो जाना नहीं चाहूँगा क्योंकि अभी सुबह सुबह का समय ही है और ऐसा भी हो सकता है कि tiger सुबह morning के समय निकला हो और कहीं आसपास झाड़ियों में बैठा हो। सो मैं इतनी दूर जाना नहीं चाहूँगा। जहाँ पर अभी मैं हूँ तो ये भी हमारे गांव का किनारा ही है, जैसे कि आपको पता है गांव का आखिरी हिस्सा है। तो इतनी दूरी तक तो हम आ ही जाते हैं। सामने ये खेत है, खेत से थोड़ी हम आगे चलकर आ जाते हैं, बट इससे ज़्यादा हम आगे जाते नहीं हैं क्योंकि जंगल का एरिया है और चीज़ें क्लियर हो नहीं पाती हैं। और tiger का तो वैसे भी पता नहीं चलता है, वो ऐसे बैठता है चुपचाप से, कुछ भी मूवमेंट नहीं करता है, बस सीधे अटैक ही करता है। सो चलो, आज अच्छा लगा, जो चीज़ें देखनी थी वो देखने को मिली हैं।
तो दोस्तों, ये तो फाइनली मैं आपको क्लियर कर ही दूँ, इस जगह पर कल रात बैठा था tiger. तो इस जगह पे tiger बैठने का रीज़न मैं अब आपको बता देता हूँ। सामने है पानी और सामने ये ग्रासलैंड, सामने खुली जगह और सामने आपको पता ही है इस जगह पर कितने सारे स्पॉटेड सांभर डियर हमेशा बने रहते हैं। तो ये जगह ऐसी जगह tiger ने चुनी है जहाँ पर कि इजी टास्क उसे मिल सके, क्योंकि आप समझ ही सकते हैं पानी है तो पानी पीने जानवर आएगा ही। और tiger इतना शांत स्वभाव का जानवर होता है ना, बट वो जब एग्रेसिव होता है तो फिर तो फाड़ ही देता है। तो इसलिए उसने ये जगह को चुना है। सो, मैं कंफ्यूज हो रहा था कि यार इस जगह पे क्या चीज़ हो सकती है। तो ये देखिए, ये वो जगह है जहाँ पर kal raat tiger बैठा हुआ था और इसके बैठने का रीज़न ये पानी था और सामने मैं उसके फुटप्रिंट आपको दिखा ही चुका हूँ। तो यही चीज़ें हैं jim corbett में। तो देखिए, अभी सुबह के सात बज के पंद्रह मिनट हो चुके हैं और सामने अभी इस गांव के आखिरी हिस्से में फिर से निकल कर आए हैं spotted deer. तो अभी इस जगह पे हमें काफ़ी सारे spotted deer दिखने वाले हैं, क्योंकि मुझे आशा है इस जगह पे काफ़ी spotted deer गांव से निकल कर आएंगे। शायद ही आपको ऐसी उम्मीद हो कि इस जगह से आपको इतने सारे spotted deer अभी देखने को मिल जाएं। तो देखिए, मैंने कहा था ना इस जगह से काफ़ी सारे spotted deer निकल कर आएंगे, तो अब ये निकल कर आ रहे हैं।
तो दोस्तों, आपको जैसा कि मैं बता रहा था, कल शाम ज़ोरदार कॉलिंग थी। इतनी ज़ोरदार कॉलिंग की ना, आधे घंटे तक वो कॉलिंग चली और मैं उस चीज़ को रिकॉर्ड तो नहीं कर पाया। अगर नेक्स्ट टाइम ऐसी कोई कॉलिंग होगी तो मेरा प्रयास रहेगा कि मैं उसे रिकॉर्ड करके आपको सुनाऊं। तो उसी कॉलिंग के अकॉर्डिंग मैं आया था आज अपने इस गाँव के आखिरी हिस्से की तरफ़। तो मैंने स्टार्टिंग की थी आज अपने ब्लॉग की सामने उस नाले के पास से। तो उस जगह पर गया, क्योंकि मुझे कंफर्म था अगर tiger आया होगा तो उसने पानी भी ज़रूर पिया होगा, है ना? और उससे पहले सुनने में आया था कि उसने morning के समय में किया था किल spotted deer का। तो मेरा डाउट बना था कि वो ज़रूर मुझे पानी के किनारे में उसका कुछ ना कुछ तो मुझे सबूत के तौर पे देखने को मिलेगा, जैसे कि मेरी संभावनाएँ थी उसकी फुटप्रिंट को लेकर। तो फाइनली उसके फुटप्रिंट देखने को मिल गए। तो I hope कि मेरा ये प्रयास आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। तो आपसे मेरी बस एक ही रिक्वेस्ट होगी कि आप मेरे इस चैनल को ज़रूर subscribe कर लें और साथ ही आप मेरे और ब्लॉग्स भी देख सकते हैं तो उनमें आपको काफ़ी चीज़ें समझने को मिलेंगी और देखने को मिलेंगी। तो I hope कि आप मेरे कंटेंट को वॉच भी करेंगे और साथ ही मेरे इस चैनल को subscribe भी करेंगे। तो दोस्तों, करते हैं इस ब्लॉग को आज यहीं पे समाप्त और मिलते हैं आपको फिर से एक नेक्स्ट कंटेंट में। जब तक के लिए bye bye and take care दोस्तों।